क्लियर है क्या? छोटी जॉब के बारे में सोचना ही नहीं है। छोटे आप लोग ना हो, ना आपकी सोच छोटी है, आपके सपने ऊंचे, आपके काम ऊंचे, आपका कॉन्फिडेंस भी उतना ही ऊंचा होना चाहिए। Now I share my experience. ये छोटी जॉब के चक्कर में ना बहुत कुछ घाटा हो जाता है भाई। I was 21 years old when I was selected as a sub inspector in CISF. 21 years old जब पहली जॉब मेरी लगी थी। I was damn confident कि मैं डेफिनेटली कोई भी सिविल सर्विसेज में या तो आरएएस में या यूपीएससी में मैं क्रैक कर जाऊंगा। उस टाइम मैं डैम कॉन्फिडेंट था इस बार, इस बात को लेकर के। मेरे दोस्त कहा करते थे कि यार ऐसे नहीं होता है, और गांव में भी कई बार आप लोग जैसे गांव की बातें करी थी तो मैं भी गांव से बिलोंग करता हूं। मैं बहुत स्पीडली में तो नहीं बोल रहा हूं, सुनाई दे रहा सबको, समझ में आ रहा है, है ना? तो गांव में भी लोग कहा करते थे कि अरे ऐसे थोड़ी हो जाता है कुछ भी, हम लोग चार चार पांच पांच साल से तैयारी कर रहे हैं, ऐसे नहीं होता कुछ भी। तो मैं उनको एक ही बात कहता था कि भाई देखो, इस गांव में लाल नीली बत्ती की गाड़ी अगर आनी है ना, तो अगर एक गाड़ी आएगी तो वो मेरी होगी, अगर एक ही गाड़ी होगी तो वो मेरी होगी, और अगर बहुत सारी गाड़ी, बहुत सारी गाड़ियां अगर आई ना, या बहुत सारे लोग अगर गाड़ी लेके आते हैं, तो उनमें से कम से कम एक तो मेरी होगी होगी। तो ये वाला कॉन्फिडेंस आपको रखना है अपने अंदर, ठीक है? ये पॉजिटिव एटीट्यूड आपके अपने दिमाग में सेट कर लेना है बिल्कुल आज से ही। ये माइंड में लेकर के कभी एग्जाम मत देना कि पहले प्री दे के देख लेता हूं, प्री होता है कि नहीं, प्री हो जाएगा फिर मेंस के बारे में सोचेंगे, फिर मेंस दे के देखेंगे, फिर इंटरव्यू तक पहुंचेंगे। ये नहीं सोचना, पहले दिन से सोच लेना कि you have to crack your interview and you have to go to your training centre, OTS या एससीएम रीपा जिसको बोलते हैं, वहां पहुंचना है आपको, सीधा सीधा है, ये दिमाग में क्लियर रखना है पहले से, ठीक है? चलो, तो छोटी जॉब का हो गया क्लियर भाई, ठीक है, नहीं सोचना कहीं भी, ठीक है। तो पहली जॉब मेरी सीआईएसएफ में सब इंस्पेक्टर लगी थी, ढाई साल मैंने मेरी जिंदगी के खराब कर लिए भाई वहां, ये समझने में कि मैं मेरे पोटेंशियल के साथ गलत कर रहा हूं। मैं सोच रहा था कि जॉब के साथ कंटिन्यू करेंगे, यहीं से रगड़ते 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 तैयारी कर लेंगे और हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ढाई साल के बाद मुझे यह बात समझ में आई कि नहीं, आप या तो अपने सपनों को मार दो या अपने सपनों को जीने के लिए उड़ान भर लो। और that moment, उससे पहले मैं एनएसजी में भी रह के आया था कुछ दिन, आ, तो that moment मैंने डिसाइड किया कि मुझे यहां से रिजाइन कर देना चाहिए और मैंने रिजाइन कर दिया। रिजाइन करने से पहले मेरे फादर ने को मैंने कॉल किया, तो मैंने उनको कहा, मैं पापा I am not feeling good. क्या हुआ कि मेरे पापा आर्मी से रिटायर्ड है, तो उन्होंने कहा कि क्या बात है, क्या हुआ? मैं कहा पापा मुझे ये जॉब नहीं करनी है।
कि क्यों, क्या बात है भाई, क्या प्रॉब्लम है? कि बस मुझे लगता है कि मैं मेरे पोटेंशियल के साथ ठीक नहीं कर रहा हूँ और मुझे यहाँ से निकलना है। तो बोला कि तू क्या चाहता है? मैं कहा मुझे जॉब छोड़नी है और छोड़ के मुझे तैयारी करनी है। कि तुझे लगता है कि सब इंस्पेक्टर जैसी जॉब छोड़ करके तू आगे तेरे ऊपर कितना प्रेशर होगा? पीयर प्रेशर बहुत ज्यादा होता है ना, यार दोस्तों का, फैमिली का, या अपने जो सोसाइटी का बहुत प्रेशर होता है। तो तुझे लगता है कि तू आगे जॉब ले लेगा? मैंने कहा पापा छह महीने आप मेरे को देना, मैं कुछ ना कुछ अच्छा कर लूंगा, बट यहाँ तो नहीं रहना। और मतलब इस मलाल में तो नहीं रहना लाइफ में कि चार साल बाद या पांच साल बाद जब मैं उस चीज से निकल जाऊं, वो माइंडसेट मेरा चेंज हो जाए कि भाई मैं आगे कुछ कर पाऊंगा, उस मलाल में नहीं रहना कि मैंने कुछ किया नहीं। तो I want to try, मैंने ट्राई किया और मेरे पापा ने मुझे बोला ठीक है okay, do whatever you want, ठीक है। तो रिजाइन किया, रिजाइन करके आया। उसके बाद मैंने दो चीजें साथ में रखी। पहला मैंने एसएससी को फोकस रखा क्योंकि मैं पहले से एसएससी में सेलेक्टेड था, तो एसएससी सीजीएल क्रैक किया। फिर एसएससी में एक ट्रांसलेटर वाली जॉब निकलती है, ट्रांसलेटर कम हिंदी प्राध्यापक करके निकलती है, जेएसटी जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर जिसको बोलते हैं, तो वो क्रैक किया। और उसके साथ ही Rajasthan में भी जब यहाँ जब तैयारी शुरू कर दी, तो चूंकि मैंने बीएड पहले से कर रखा था तो मैंने टीचर वाला जॉब भी क्रैक कर लिया था। तो तीन जॉब मेरे पास हो चुकी थी। अब मैं मेरा फ्यूचर सिक्योर था, अब मुझे किसी चीज की टेंशन थी नहीं, ठीक है। तो उसके बाद फिर एक ही सपना था, ये साइमल्टेनियसली चल रहा था क्योंकि आरएस की प्रिपरेशन शुरू हो चुकी थी, तो ये साथ में चल रहा था। मेन फोकस इसी पे था। वो सब यकीन मानो मैंने not a single time I never tried, never prepared for SSC और अदर एग्जाम। मैं जो यहां पढ़ रहा था, जो यहां के लिए सीख रहा था, जो यहां फॉलो कर रहा था, बस उसी को मैंने वहां अप्लाई किया और वहीं ऐसे ही हो गया। बस वो टीचर वाले एग्जाम के लिए मैंने कोई अलग से अलग से कोई मेहनत नहीं की, जो यहां आरएस के लिए पढ़ा था बस उसी को मैंने बेस बनाया और उसी के बेस बना करके आगे चीजें बढ़ाई थी, वहीं से हो गया था, ठीक है। तो छोटे सपने नहीं रखने, बड़े सपने रखने। मैंने नुकसान किया मेरा, ढाई साल तीन साल मेरे खराब हुए, उस वो ढाई साल वो खराब हुए, प्लस तीन साल इस प्रोसेस में, ये जो प्रोसेस लंबा होता है, 2018 की वैकेंसी 21 में जाकर के लास्ट में आपको ज्वाइनिंग मिल रही है, तो लगभग तीन साढ़े तीन साल जो खराब हो गए थे, तो वो ये लगभग सात साल जो है आप उससे पहले प्रशासन में आ चुके होते तो I think ज्यादा एनर्जी होती, ज्यादा झील होता, ज्यादा उत्साह से काम कर पा रहे होते, राइट।